हट्थर तेरी कबर खुदेगी मजूर एकता जिन्दाबार नहीं रहेंगे बुर्की से नहीं रहेंगे बुर्की से खटर तेरी कबर खुदेगी मुद्धी खटर मुर्दाबाद खटर नहीं खटर नहीं खटर नहीं खटर नहीं तूट का पिटर है खिला मजदूर हैं वो भी यहाँ पर इस प्रदर्शन में शामिल हुई है इस वीडियो को आप जादा से जादा शेयर कीजिए आप देख सकते हैं कि फिलहाल जो तस्वीर है वो हम आपको करनाल के रेलवे स्टेशन से दिखा रहे हैं जहां पर तमाम मनरेगा मजदूर अपनी मांगों को लेकर सडकों पर उतरे हैं पहली मांग ये है कि 600 रुपए दिहारी होनी चाहिए 600 रुपए मजदूरी मिलनी चाहिए और साथी साथ जो मजदूर मेट हैं उनको पक्का किया जाना चाहिए ये चाहते हैं कि साल में 365 दिन आते हैं तो इने पूरा साल काम मिलना चाहिए लेकिन काम मिलता है 50 दिन या 60 दिन लेकिन सरकार की तरह से कहा जाता है कि 100 दिन का काम हम देते हैं क्या आपका नाम है कहां से आप आए हैं क्या कुछ आपकी मांगें मेरा नाम रामाउतार सुल्चानी है अखिल भारतिय मनरेगा जो सयोग मंच है इसका प्रदेश का सयोजग और राष्ट्रिय सयोजग साथ जी अमारे जितने मनरेगा के आई हैं हम आपको बताना चाहते हैं कि पूरे अर्याना में सितंबर तक केवल 20 दिन काम मिला है केवल 20 दिन काम मिला हमारी पूरे साल में अभी सितंबर तक आप देखिए आठ मिन्ने नो मिन्ने हो चुके हैं केवल 20 दिन पूरे अर्याना में 2,82,268 मनरेगा में काम करते हैं यह इतने लोगों का परतिनी तव कर रहे हैं यह लोग हम यह कहना चाहते हैं सरकार से एक अगस्त को हमने सभी डीसीज को ग्यापन दिये हमने काड मुख्यमंतरी साब से हमें मिलवाई है हमने रणबीर गंगवा को दिया हमने कमल गुपता को दिया कमल गुपता तो बढ़क गए जब हमने रीसीविंग मांगी कहने लगा कानून में उलजा हुआ है हमने तो हम के रहें कानुन में नियूल जा रहें मजदूर रोजी रोटी का लिए काम कर रहा है सबसे पहली मांग पूरा साल काम लेंगे 6 से रुपय द्याड़ी द्यारी दूसरी मांग हमारी जितना भी मंरेगा में में अनड़ काम करता धे उन से लेके मानेंगे इसी परकार हम कह रहे हैं बीपियल का सवाल है कैटल सेड का सवाल है और सबसे बड़ी दिक्कत हमें यह है कि मनरेगा पे साइट पे काम करते हुए यदि मोत हो जाती है पच्चीस अजार रुपे देते हैं किया यह मजदूर बकरी का बच्चा समझ रख अभी यह है एप लेके आई है पूरे दिन काम करते हैं एप नीच लेगा यानि के वाई-फाई का कोई नहीं है छोटे-छोटे फोन है मेट्रो के पास काम भी कर दिया और द्याड़ी भी नहीं मिलेगी कहां-कहां से आप आए हैं क्या आपकी मांगे हैं मीट की साल-जाल से त्याड़ी रुकी हुई है और मजदूर के पैसे भी रुके हुए हैं, तिन सो रुपे हमें दिये जाते हैं, तिन सो में से भी बीच में हजरी हमारी काट ली जाती हैं, और उसमें से भी सो सो रुपे, कभी तो सो सो रुपे भी हमारी खाते माए हैं, क्या जी हम मजदूर हम कैसे गुजरा चलाएंगे, खट्र को सोचना चाहिए कि वो बैठा तो है आराम से आजा के देखे हम मादान में उतर चुके हैं आर पार की लड़ाई लड़ेंगे रणनीती है जी हम हाउस तक जाएंगे अपनी मांगों को लेके और जब तक मानेंगे नहीं हम उठेंगे नहीं आज यहीं रहेंगे ज्या ठीकत में सिर्फ 50 दिन 40 दिन 30 दिन ऐसे काम मिलता है 331 रुपे द्याड़ी है यह तमाम मांगे हैं जिसको लेकर मन्रेगा मजदूर सडकों पर हैं रेल्वे स्टेशन के पास इकठे हुए हैं इसके बाद सी एम आवास हां जी मां जमा भी खमंगर आखर जी अगरिब बाकाल तो अजी क्यों कर अपने बच्चा न पालेंगे हमें मजदूर जमीन आए तो अपने जमीन तई कर लेंगे गुजारा मारा के रहा होगा जी कितने पैसे देती है सरकार सरकार तो यह कुछ देना आब दो जाड़ि मिन करां जी तिन जो पैंटीस देवा है जे दे दे थे आ अचाहिम पे आजा जाए है पैसे आएं आद्धा के मर्जा हैं जी किसे के मर भी जामा जी मरई पैसे जिए मरे बच्चे जों बुक्यत श्या माफिश सकते हैं ये बसे भर-बर के जो मन्रेगा मजदूर है वो आ रहे हैं और इसके बाद जो गहराव है वो सीम आवास का किया जाएगा मांगे हैं छे सो रवे दिहारी की जाए साथी साथ मन्रेगा जो मेट है उन्हें पका किया जाए 365 के 365 दिन इने काम मिले लेकिन काम मिलना ही रहा है जिसके चलते ये प्रदर्शन ये आक्रोश ये गुसा मन्रेगा मजदूरों का आज सडकों पर देखने को मिल रहा है इस वीडियो को आप जादा से जादा शेयर की जाए सिये मावास का भी घिराव किया जाएगा तो आए कुछ जो महिलाएं उनसे बातचित करते हैं मैं क्या कुछ कहेंगे आज आप यहां पर पहुंचे हमारी मांगे है हमारी मांगे ये है हमारे धाड़ी 600 रुपे की जाए और हम जो भी काम करते हैं वो हमें 365 दिन का मिलना चाहिए और 365 दिन यही हमारी मांगे और जो हमारी मेटे हैं उनको पका किया जाए अजिए करेंगे हां जी करेंगे पिलकुल करें गे तो कहां से क्या पूरे हरी आन पर थे कंचे हैомbol पकुरा करें अगली बार सब आएंteringे इस से पहले भी कभी अपने मांगों के लिए किसी के आगे किसी यादिकारे च कही ता चीए लाइनकिए ऑफिन्म जक्राएब आड़ा से खोखे कारीद子 तरीक अरनेम केंदागे। यह जाकर नहीं चलती तो उनको घर बेज दिया जाता है कि तुम्हारी मजदूरी नहीं मिलेगी ऐसे यह बताओ आप जैसे जिसका घर मनरेगा से चलता हो क्या करेगा तो दूसरा कारिया नहीं कर सकता अगर उसको वहां से कह दे कि अपने घर जाओ तो उसका चुला कैसे चलेगा नहीं चल सकता लेकिन यह कि अभी बहुत है अगर नहीं आपको अगर नहीं लगता है तो मजदूरों को वापीस आना पड़ता है काफी लोगों को तो चलाना भी नहीं आता होगा ओनलाइन कर देख सकते हैं काफी भारी संख्या में यहां पर मन्रेगा मजदूर पहुंचे और कहा जा रहा है जो ध्याड़ी है वो तीन तो से बढ़ा कर 600 की जाए तीन सो पैसर दिन काम मिले और जो ओनलाइन इन लोगों को अपनी हाजरी लगानी पड़ती है उसमें परिशानी का सामना करना पड़ता है क्योंकि कभी इंटरनेट नहीं चलता वहीं आपको दिखाऊं काफी हर तपके के लोग हैं तो काफी लोगों को इंटरनेट चलाना या तो मोबाइल पोन चलाना नहीं आता ये भी परिशानी है काफी भारी संख्या में रेलवे स्टेशन के बाहर ये सबी जो है मन्रेगा मजदूरी कट्टे पर पूरे हर्याना से यहाँ पर पहुंचे यह दो बसी और भर कर पहुंचे और बताया जा रहा है अगर हमारी मा मांगे नहीं मानी गई तो इसके बाद तो अभी थोड़े आया और भी जादा यहां पर बढ़ेंगे और कुछी दिर में कहा जा रहे हैं सीम हवास का भी घिराव किया जाएगा अपनी मांगों को लेकर आप लोगों से अपील रहे कि इस वीडियो को जादा से जादा शेयर करें कीरती कथूरिया करनाल ब्रिकिंग न्यूस करनाल